जय हिंद दोस्तों, मैं मिथिलेश साहू स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल ncc way पर। दोस्तों आज के क्लास में हम लोग जानेंगे आपके एनसीसी ए, बी या सी सर्टिफिकेट के एग्ज़ाम में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो आपके एग्ज़ाम में बार-बार पूछे ही जाते हैं। तो सारे क्वेश्चन आंसर्स पे आज हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो क्लास थोड़ा सा लंबा होगा, तो वीडियो को ध्यान से देखना। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल पे पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो पढ़ते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। प्रश्न पूछा जाता है what is the aim of NCC. English में प्रश्न पूछा जाता है what is the aim of NCC और हिंदी में पूछा जाता है राष्ट्रीय कैडेट कोर के उद्देश्य क्या है। तो आपको याद रखना है राष्ट्रीय कैडेट कोर के उद्देश्य क्या है बोलेंगे तो आपको तीन पॉइंट में लिखना है। सबसे पहले लिखना है देश के युवाओं में चरित्र, साहचर्य, अनुशासन, नेतृत्व, धर्मनिरपेक्षता, रोमांच, स्पोर्ट्समैनशिप तथा निस्वार्थ सेवा भाव का संचार करना। ये हो गया पहला पॉइंट। दूसरा होता है संगठित, प्रशिक्षित व प्रेरित युवाओं का एक मानव संसाधन तैयार करना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में नेतृत्व प्रदान करना व देश की सेवा के लिए सदैव तत्पर रहना। ये हो गया आपका दूसरा पॉइंट। उसके बाद तीसरा पॉइंट लिखना है सशस्त्र सेना में कैरियर बनाने के लिए युवाओं को प्रेरित करने हेतु उचित वातावरण का प्रदान करना। तो ये हो गया एम्स ऑफ एनसीसी। तो एनसीसी की एम्स लिखो पूछेंगे या फिर राष्ट्रीय कैडेट कोर के उद्देश्य लिखो बोलेंगे तो ये तीन चीज़ें आपको लिखना है। कौन कौन सा, एक बार और ध्यान से सुनो। तो देश के युवाओं में चरित्र, साहचर्य, अनुशासन, नेतृत्व, धर्मनिरपेक्षता, रोमांच, स्पोर्ट्समैनशिप तथा निस्वार्थ सेवा भाव का संचार करना, संगठित, प्रशिक्षित व प्रेरित युवाओं का एक मानव संसाधन तैयार करना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में नेतृत्व प्रदान करना व देश की सेवा के लिए सदैव तत्पर रहना, सशस्त्र सेना में कैरियर अर्थात जीविका बनाने के लिए युवाओं को प्रेरित करने हेतु उचित वातावरण का प्रदान करना। ठीक है, उसके बाद पढ़ते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न है write down the motto of NCC. यहाँ पे पूछा गया है write down the motto of NCC. यहाँ पे पूछा बोला गया है मोटो और यहाँ पे फिर हिंदी में पूछा जाता है इसी को राष्ट्रीय कैडेट कोर के कोर का ध्येय क्या है, ये पूछा गया है राष्ट्रीय कैडेट कोर का ध्येय क्या है। और इंग्लिश में पूछा गया है राष्ट्र write down the motto of NCC. तो यहाँ से याद रखना है आपको कि यूनिटी एंड डिसिप्लिन ये होता है आपका राष्ट्रीय कैडेट कोर का ध्येय सूत्र, इसी को बोला जाता है आदर्श वाक्य एनसीसी का। तो प्रश्न ऐसा पूछा जाता है राष्ट्रीय कैडेट कोर का मोटो लिखिए या फिर एनसीसी का मोटो लिखिए, तो आपको लिखना है यूनिटी एंड डिसिप्लिन ही। और राष्ट्रीय कैडेट कोर का ध्येय सूत्र क्या है बोलेंगे तो भी आपको यूनिटी एंड डिसिप्लिन लिखना है, इंग्लिश में लिखना चाहो तो। और अगर आप लोग हिंदी में लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो एकता और अनुशासन। प्रश्न आपसे तीन प्रकार से पूछा जा सकता है। सबसे पहला पूछा जाता है एनसीसी का मोटो क्या है पूछा जाता है पहला, और उसके बाद पूछा जाता है दूसरा एनसीसी का आदर्श वाक्य क्या है, आदर्श वाक्य।
ये हो गया। उसके बाद तीसरा पूछा जाता है एनसीसी का ध्येय सूत्र, ध्येय सूत्र, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यूनिटी एंड डिसिप्लिन यही होता है एनसीसी का मोटो, इसी को बोलते हैं एनसीसी का आदर्श वाक्य, इसी को बोला जाता है एनसीसी का ध्येय सूत्र। और हिंदी में बोला जाता है इसको एकता और अनुशासन। यूनिटी एंड डिसिप्लिन ये हो गया इंग्लिश और ये हो गया हिंदी, एकता और अनुशासन। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्डिनल्स ऑफ एनसीसी डिसिप्लिन। यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है कार्डिनल्स ऑफ एनसीसी डिसिप्लिन। प्रश्न है कार्डिनल ऑफ एनसीसी डिसिप्लिन, अनुशासन की विशेषताएं क्या हैं। प्रश्न ये पूछा गया है कार्डिनल की विशेषताएं क्या हैं। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कौन-कौन सी विशेषताएं होते हैं अनुशासन की। तो सबसे पहले obey with smile, obey with smile पहला लिखना है, उसके बाद दूसरा लिखना है बी पंक्चुअल, उसके बाद तीसरा लिखना है वर्क हार्ड विथ आउट फ्यूज, उसके बाद चौथा लिखना है आपको make no excuses and tell no lies. तो कार्डिनल ऑफ एनसीसी डिसिप्लिन ये हो गया इंग्लिश में। अब आपको चीज़ें हिंदी में कैसे समझना है, तो अनुशासन की विशेषताएं क्या होती हैं पूछेंगे तो चाहो तो आप लोग इंग्लिश में भी लिख सकते हो या फिर आप लोग हिंदी में भी लिख सकते हो। अगर इंग्लिश में लिखना चाहोगे तो ये लिखना है, अगर आपको हिंदी में लिखना है तो क्या लिखना है, सबसे पहले आपको लिखना है मुस्कुराते हुए आज्ञा का पालन करना, ये पहला पॉइंट हो गया। उसके बाद समय के पाबंद रहना, ये दूसरा पॉइंट हो गया। उसके बाद तीसरा लिखना है आपको निसंकोच कठोर परिश्रम करना। उसके बाद लिखना है आपको बहाने ना बनाना एवं झूठ ना बोलना, ये हो गया हिंदी में। तो कार्डिनल्स ऑफ एनसीसी डिसिप्लिन और या अनुशासन की विशेषताएं क्या है पूछेंगे या फिर अनुशासन की विशेषताएं लिखे पूछेंगे तो आपको ये चीज़ें लिखना है। उसके बाद पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है राइट अबाउट Ncc Flag. यहाँ पे पूछा गया है एनसीसी के झंडा जो होता है उसके बारे में पूछा गया है। तो राष्ट्रीय कैडेट कोर का झंडा तीन रंगों से मिलकर बना होता है। और प्रश्न और क्या पूछ दिया जाता है, राष्ट्रीय कैडेट कोर का झंडा खालिस्तान रंगों से मिलकर बना होता है, तो तीन रंगों से। ये फिल इन द ब्लैंक्स में भी इस प्रकार के क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको ध्यान रखना है। जो तीन समान पट्टियों में बटा हुआ है, इसमें सबसे ऊपर लाल रंग की पट्टी, बीच में गहरी नीले की पट्टी, गहरा नीला जिसको बोलते हैं, या फिर तथा नीचे आसमानी रंग की पट्टी होती है, जो क्रमशः जो सबसे ऊपर क्या रंग पढ़े थे, लाल रंग, वो सेना का प्रतीक होता है। बीच में क्या पढ़े थे तो गहरा नीला, वो नौसेना का प्रतीक होता है। और सबसे नीचे जो होता है आसमानी, वो होता है आपका वायुसेना का प्रतीक। और मैंने Ncc Flag पे एक डिटेल क्लास लाया था, ग्यारह मिनट का वीडियो था वो, उसको अगर आप लोग नहीं देखें तो ध्यान से देख लेना है। सारी जानकारियाँ आपको Ncc Flag के बारे में उस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक डालूंगा, तो आपको एक बार जाके जरूर देखना। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको डेली एनसीसी से रिलेटेड कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन इस चैनल पे मिलता रहता है। तो एनसीसी गान के लेखक का नाम लिखो। यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है एनसीसी गान के लेखक का नाम लिखो, तो वो है श्री सुदर्शन फ़कीर, ये याद रखना है। एनसीसी गान के लेखक कौन है? तो श्री सुदर्शन फ़कीर। और पूछा जाता है एनसीसी गान के बोल लिखिए, तो हम सब भारतीय हैं, ये अभी करेंट में है। और पूछा जाता है एनसीसी सॉन्ग के तौर पर पहले क्या गाना गाया जाता था, तो वो था कदम मिला के चल। क्या था? कदम मिला के चल, ये हो पहले एनसीसी सॉन्ग के तौर पे इसको गाया जाता था। अभी क्या गाया जाता है? तो हम सब भारतीय हैं, ये चीज़ आपको याद होगा। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है भारत में एनसीसी के कितने निदेशालय हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इजी क्वेश्चन आपको याद होनी चाहिए। तो भारत में एनसीसी के कितने निदेशालय हैं? तो भारत में एनसीसी के सत्रह निदेशालय हैं। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन, एनसीसी एसडी में एएनओ की रैंक क्या होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे बोला गया है एनसीसी एसडी, एक चीज़ ध्यान रखना। अब यहाँ से प्रश्न ऐसा बना है जिसमें सब लोग फंसोगे। यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है एनसीसी एसडी में एएनओ की रैंक क्या होती है। एसडी यहाँ पे बोला गया है ना, तो सबसे पहले प्रश्न को समझना क्या बोला गया है। एनसीसी एसडी मतलब सीनियर डिवीज़न, एसडी मतलब क्या होता है? सीनियर डिवीज़न। तो एनसीसी एसडी में एएनओ की रैंक क्या होती है? तो जब एएनओ पास आउट अपना जो ट्रेनिंग होता है उसको पास आउट करते हैं तो सबसे पहले उसको रैंक लगता है डबल स्टार, जिसको बोला जाता है लेफ्टिनेंट। ये चीज़ ध्यान रखना। उसके बाद जब वो उनका जो नेक्स्ट रैंक होता है वो क्या होता है? ट्रिपल स्टार के साथ रैंक बढ़ता है तो उसको बोला जाता है कैप्टन। तो ये हो गया कैप्टन का रैंक। उसके बाद होता है तीसरा मेजर, जिसमें एक अशोक स्तंभ होता है। तो कौन कौन सा रैंक होता है समझना यहाँ से थोड़ा सा। और अपना पहला ट्रेनिंग पास आउट करते हैं तो उसको लगता है लेफ्टिनेंट का रैंक जो डबल स्टार होता है। उसके बाद दूसरा होता है कैप्टन का जो ट्रिपल स्टार होता है। उसके बाद तीसरा रैंक होता है बड़ा जो होता है मेजर का। तो सबसे पहले ये वाला रैंक लगता है, फिर कैप्टन का रैंक लगता है, फिर मेजर का रैंक लगता है, ध्यान रखना। अब प्रश्न आपके मन में ये आ रहा होगा कि फर्स्ट स्टार क्यों नहीं होता, सीधा डबल स्टार से क्यों चालू होता है? तो इसीलिए मैंने बोला था यहाँ पे ध्यान रखने वाली कि एसडी, यहाँ पे बोला गया एसडी, तो एसडी में जो आपका एएनओ होता है उसका फर्स्ट स्टार नहीं होता, ये चीज़ ध्यान रखना। सीधा वो डबल स्टार के साथ चालू करते हैं अपना रैंक, और डबल स्टार हुआ तो ये हो गया आपका लेफ्टिनेंट, कहाँ गया लेफ्टिनेंट। उसके बाद ट्रिपल स्टार हो गया तो बोलते हैं कैप्टन। उसके बाद ट्रिपल स्टार के बाद प्रमोट होता है मेजर के लिए, तो ये होता है एक अशोक स्तंभ, ये चीज़ याद रखना। अब यहाँ पे एसडी बोला गया था, अब देखते हैं जेडी के लिए। तो एनसीसी जेडी में एएनओ की रैंक क्या होती है? तो यहाँ पे आएगा फर्स्ट फर्स्ट है क्या बोलते हैं स्टार, कहाँ गया, हाँ फर्स्ट स्टार यहाँ पे आ गया। अब यहाँ से समझना चीज़ें, एनसीसी जेडी में एनओ की रैंक क्या होती है, तो ये होता है जेडी मतलब जूनियर डिवीज़न। तो सबसे पहले एनओ का रैंक होता है इसमें आपका थर्ड अफसर जिसमें एक स्टार होता है। उसके बाद होता है सेकंड अफसर जिसमें डबल स्टार होता है, इसको बोला जाता है सेकंड ऑफिसर। उसके बाद होता है तीसरा फर्स्ट ऑफिसर जिसमें ट्रिपल स्टार होता है, ट्रिपल स्टार हुआ मतलब फर्स्ट ऑफिसर। उसके बाद होता है चीफ ऑफिसर, तो ये हो गया आपका अशोक स्तंभ। यहाँ से समझना ना। अब जेडी और एसडी दोनों में एनओस की रैंक अलग अलग होती है। आपका एसडी में सिर्फ तीन रैंक होता है, सबसे पहला लेफ्टिनेंट, फिर कैप्टन, फिर होता है मेजर। और आपका जो जेडी है इसमें कितना रैंक होता है, तो इसमें चार होता है। सबसे पहला होता है इसमें थर्ड अफसर, फिर सेकेंड अफसर, उसके बाद होता है फर्स्ट ऑफिसर और उसके बाद होता है चीफ ऑफिसर। ठीक है, अब देखते हैं अगला question. Please please like this video, share and comment. अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक कर सकते हो, वीडियो को शेयर कर सकते हो और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर देखते हैं कोई तीन एनसीसी शिविर का नाम लिखो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप लोग एनसीसी ए या बी सर्टिफिकेट के एग्ज़ाम की तैयारी करें तो इसमें ये क्वेश्चन आपसे पूछा ही जाता है। प्रश्न पूछा गया है एनसीसी कोई तीन एनसीसी शिविर का नाम लिखो। तो सबसे पहले मैंने लिखा है एटीसी, उसके बाद होता है सीएटीसी, उसके बाद होता है एनआईसी, उसके बाद होता है आरडीसी, उसके बाद होता है टीएससी। ये इजी नाम है, जो इजी कैंप्स हैं जिसका नाम आप लोग आसानी से याद कर सकते हो। तो सबसे पहला है एटीसी, तो एटीसी का पूरा नाम होता है एनुअल ट्रेनिंग कैंप। उसके बाद होता है सीएटीसी, तो सीएटीसी का होता है कंबाइंड एनुअल ट्रेनिंग कैंप। उसके बाद आपको नोट डाउन करना है एनआईसी, तो एनआईसी का होता है नेशनल इंटीग्रेशन कैंप। उसके बाद होता है चौथा आरडीसी, तो आरडीसी का होता है रिपब्लिक डे कैंप। उसके बाद होता है टीएससी, तो टीएससी का होता है थल सैनिक कैंप। ये चीज़ें आपको याद रखना है। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन, तो एनसीसी के प्रमुख किस रैंक के अधिकारी होते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रश्न पूछा गया है एनसीसी के प्रमुख किस किस रैंक के अधिकारी होते हैं? तो एनसीसी के प्रमुख अधिकारी लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के होते हैं। अब इसी प्रश्न को आपसे फिल इन द ब्लैंक्स में भी पूछ दिया जाएगा। एनसीसी के प्रमुख अधिकारी खाली स्थान रैंक के होते हैं, तो लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के होते हैं। और अभी वर्तमान में एनसीसी के प्रमुख अधिकारी कौन है आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आप लोग आंसर देते हो तो उस आंसर को मैं कमेंट बॉक्स में पिन करूँगा। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन, कवायद से क्या समझते हो? प्रश्न पूछा गया है कवायद से क्या समझते हो। तो कवायद आपको नहीं समझ आ रहा है तो मैं बता दूं, कवायद को ही बोला जाता है ड्रिल। तो ड्रिल से क्या समझते हो पूछा जाएगा, तो आपको लिखना है प्रशिक्षण में आज्ञाकारिता प्रशिक्षण में आज्ञाकारिता का भाव पैदा करना, शरीर में फुर्ती लाना, ठीक ढंग से कपड़े पहनना, आत्मबल बढ़ाना, मिलजुल कर कार्य करने, अनुशासन तथा शरीर व दिमाग को सुदृढ़ करने हेतु जवानों को ड्रिल कराई जाती है। यहाँ पे ड्रिल की परिभाषा नहीं पूछा है ना, ये चीज़ याद रखना। यहाँ पे सिर्फ ये पूछा गया कि ड्रिल से क्या समझते हो या फिर कवायद से क्या समझते हो। प्रशिक्षण में आज्ञाकारिता का भाव पैदा करना, शरीर में फुर्ती लाना, ठीक ढंग से कपड़े पहनना, आत्मबल बढ़ाना, मिलजुल कर कार्य करने, अनुशासन तथा शरीर व दिमाग को सुदृढ़ करने हेतु जवानों को ड्रिल सिखलाई जाती है। उसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न जिसमें पूछा जाता है ड्रिल की परिभाषा लिखिए। अब यहाँ पे पूछा गया है ड्रिल की परिभाषा, तो आपको बताना है किसी प्रोसीजर को क्रमवार और उचित तरीके से अनुकरण करने की कार्यवाही को ड्रिल कहते हैं। प्रश्न पूछा गया है ड्रिल की परिभाषा लिखिए, तो आपको बताना है किसी प्रोसीजर को क्रमवार और उचित तरीके से अनुकरण करने की कार्यवाही को ड्रिल कहते हैं। उसके बाद देखते हैं ड्रिल के सिद्धांत लिखिए, प्रिंसिपल्स ऑफ ड्रिल पूछा जाता है। यहाँ पे पूछ दिया गया है ड्रिल के सिद्धांत लिखिए, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है प्रिंसिपल्स ऑफ ड्रिल। तो ये चीज़ याद रखना। तो ड्रिल के सिद्धांत कौन-कौन से होते हैं, तो सबसे पहला होता है फुर्ती, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है स्मार्टनेस। उसके बाद दूसरा होता है स्थिरता, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है स्टेडीनेस। उसके बाद तीसरा होता है मिलजुल कर काम करना, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है कोऑर्डिनेशन। तो ड्रिल के सिद्धांत या फिर प्रिंसिपल्स ऑफ ड्रिल पूछेंगे आपको, तो तीन पॉइंट आपको याद रखना है कौन-कौन सा। तब तो सबसे पहला होता है फुर्ती, जिसको स्मार्टनेस बोला जाता है। उसके बाद दूसरा होता है स्थिरता, जिसको स्टेडीनेस बोला जाता है। उसके बाद तीसरा होता है मिलजुल कर काम करना, जिसको कोऑर्डिनेशन कहा जाता है। उसके बाद पढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। तो वन शेयर वन कमेंट आ गया। Write some bad habits in drill, drill की बुरी आदतें लिखिए पूछा जाता है। तो सबसे पहला लिखना है आपको अनावश्यक हरकत करना, ये हो गया पहला पॉइंट। उसके बाद दूसरा होता है आँख का घुमाना, ये हो गया दूसरा पॉइंट। उसके बाद आपको तीसरा लिखना है पाँव घसीट कर चलना, ये हो गया तीसरा पॉइंट। उसके बाद एड़ियों का टकराना, ये हो गया चौथा पॉइंट आपका। फिर पांचवा पॉइंट लिखना है आपको बूट में उंगलियों को हरकत देना। तो ये क्या है, write some bad habits in drill, मतलब ड्रिल की बुरी आदतें कौन कौन सा, तो अनावश्यक हरकत करना सबसे पहला हो गया, अनावश्यक हरकत करना, फिर आंखों का घुमाना, फिर पाँव घसीट कर चलना, फिर एड़ियों का टकराना, फिर बूट में उंगलियों को हरकत देना। ये है बैड हैबिट्स इन ड्रिल। उसके बाद पढ़ते हैं अगला question, how many parts of word of command. यहाँ पे प्रश्न ये पूछा गया है वार्ड ऑफ कमांड के कितने भाग होते हैं, तो two parts, two parts in word of command, मैंने पहले पढ़ाया था अपने प्रीवियस क्लासेस में। तो वर्ड्स ऑफ कमांड के कितने पार्ट्स होते हैं, तो टू पार्ट्स होते हैं। कौन कौन सा, सबसे पहला होता है कॉजनरी, उसके बाद एग्जीक्यूटिव, कॉजनरी जिसको बोला जाता है चेतावनी, उसके बाद होता है कार्य, एग्जीक्यूटिव जिसको बोला जाता है कार्यवाही, या फिर इसी को बोल दिया जाता है कार्यकारी, कार्यकारी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो how many parts of word of command, तो कितने पार्ट्स होते हैं? तो टू पार्ट्स होते हैं, two parts in word of command. कौन कौन सा? तो पहला होता है कॉशनरी, फिर होता है एग्जीक्यूटिव, हिंदी में बोले तो चेतावनी, फिर कार्यवाही या फिर कार्यकारी बोल सकते हैं इसको। फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन, 7.62 एम एम एल एम जी मुख्य कितने बड़े भागों में खुलती है? तो पाँच बड़े भागों में खुलती है। अब इसी को आपको फिल इन द ब्लैंक्स में भी पूछ दिया जाता है। 7.62 एम एम एल एम जी कितने मुख्य बड़े भागों में खुलता है। और यहाँ से एक प्रश्न और बनता है, एक चीज़ आया यहाँ पे एल एम जी, तो एल एम जी का पूरा नाम क्या होता है? तो एल एम जी का पूरा नाम होता है लाइट मशीन गन, याद रखना। स्पेलिंग समझ नहीं आ रहा कोई बात नहीं, L M G light machine gun ये याद रखना है। इसके बाद एल एम जी मुख्य कितने बड़े भागों में खुलता है? तो पांच बड़े भागों में खुलता है। कौन कौन सा? तो सबसे पहला होता है पिस्टन ग्रुप, उसके बाद होता है बैरल ग्रुप, उसके बाद तीसरा होता है बड ग्रुप, उसके बाद चौथा होता है बॉडी ग्रुप, उसके बाद पांचवा होता है बाईपार्ट ग्रुप। तो ये चीज़ आपको एकदम ध्यान से सुनना है। 7.62 एम एम एल एम जी मुख्य कितने बड़े भागों में खुलती है? तो पांच बड़े भागों में। कौन कौन सा? तो सबसे पहला होता है पिस्टन ग्रुप, फिर बैरल ग्रुप, फिर बड ग्रुप, उसके बाद होता है बॉडी ग्रुप, फिर होता है बाईपार्ट ग्रुप। उसके बाद पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो राइफल की सफाई करने के लिए क्या सामान चाहिए? तो पुल थ्रू होता है, तेल की बोतल होती है, कॉम्बिनेशन टूल होता है, फिर ग्रेफाइट गैस ट्यूब होता है, फिर चिंदी होता है, फिर चेम्बर साफ करने के लिए ब्रूश होता है एक, उसके बाद गैस रेगुलेटर होता है, उसके बाद की स्क्रू होता है। ये चीज़ें याद रखना है। उसके बाद पढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, फायरिंग के बुनियादी उसूल लिखियो। यहाँ पे पूछा गया है फायरिंग के बुनियादी उसूल लिखो। तो दुरुस्त पकड़, उसके बाद दुरुस्त शिस्त और दुरुस्त ट्रिगर का दबाना, ये होता है फायरिंग का बुनियादी उसूल। अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं बताऊंगा अपने से, इसको याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। ऐसा पूछा जाता है हेट से क्या समझते हो, एच ए टी, या फिर पूछा जाता है हेट क्या होता है, या फिर हैट से क्या समझते हो, या फिर हैट का पूरा नाम लिखो। तीन प्रकार से इसी को पूछा जाता है और चौथा प्रकार यहाँ पे ये पूछ दिया गया है कि फायरिंग के बुनियादी उसूल लिखो। तो बहुत से कैंड-, बहुत से कैडेट्स इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो हेट का पूरा नाम लिखो बोलेंगे तो हेट का होता है एच से होल्डिंग, ये हो गया होल्डिंग, फिर ए से हो जाता है आपका एमिंग, फिर टी से हो जाता है आपका ट्रिगर ऑपरेशन, ट्रिगर ऑपरेशन। अब देखो यहाँ से पढ़ समझना, एच हेड से क्या बोला, हेल होल्डिंग, और होल्डिंग से होता है आपका दुरुस्त पकड़। उसके बाद दूसरा ए से एमिंग, तो एमिंग से होता है दुरुस्त शिस्त लेना। उसके बाद टी, टी से होता है ट्रिगर का ऑप, ट्रिगर ऑपरेशन, तो ये होता है दुरुस्त ट्रिगर का दबाना। तो यहाँ से चार प्रश्न बनता है, एक ही, एक ही, एक ही जगह से चार प्रश्न बनता है।
फायरिंग के बुनियादी उसूल लिखो बोलते हैं, या फिर हेड का पूरा नाम लिख पूछते हैं, या फिर हेड से क्या समझते हो बोलते हैं, और एक प्रश्न यहाँ पे पूछा गया है। तो ये चीज़ को समझना बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उसके बाद पढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। तो write the full forms of the following, कुछ शॉर्ट फॉर्म्स दिए हैं, उसके बाद इसका फुल फॉर्म लिखना रहेगा आपको। तो 84 एम एम आर एल का पूरा नाम क्या होता है? तो 84 एम एम रॉकेट लॉन्चर। उसके बाद एम पी आई का पूरा नाम तो मीन पॉइंट ऑफ इम्पैक्ट। उसके बाद इंसास का पूरा नाम तो Indian new small arm system, ये होता है इंसास का पूरा नाम। यू बी जी एल तो अंडर बैरल ग्रेनेड लॉन्चर, याद रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये चीज़ें। तो यू बी जी एल क्या होता है? अंडर बैरल ग्रेनेड लॉन्चर। उसके बाद एम एम जी क्या होता है? तो मीडियम मशीन गन, ये होता है एम एम जी। और मैंने अभी लास्ट टाइम क्या बताया था? एल एम जी। तो एल एम जी का पूरा नाम लाइट मशीन गन, और यहाँ पे पूछा गया है एम एम जी तो मीडियम मशीन गन। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो भारत में एनसीसी की स्थापना किस सन में की गई? प्रश्न पूछा गया भारत में एनसीसी की स्थापना किस सन में की गई? तो यहाँ पे लिखना है आपको भारत में एनसीसी की स्थापना सन 1948 में की गई। किसकी अध्यक्षता में किया गया पूछेंगे तो आपको याद रखना है पंडित हृदयनाथ कुंजरू की अध्यक्षता में किया गया था। उसके बाद एनसीसी के प्रथम निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो एनसीसी के प्रथम निदेशक के रूप में कर्नल जी जी बेबूर को का नियुक्त हुआ था। याद रखना एनसीसी के प्रथम निदेशक के रूप में कर्नल जी जी बेबूर का नियुक्त हुआ था। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहाँ से होता है आज का क्लास कंप्लीट।
फ्रेंड्स, आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, क्लास पसंद आए तो प्लीज़ क्लास को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।